दोस्तों अगर आप अपने Android फोन पर Windows 10, Windows 8 या फिर Windows 7 इंस्टॉल करना चाहते हैं तो ये वीडियो देखते रहना बहुत अमेजिंग होने वाली है तो सबसे पहले प्ले स्टोर पर जाएए और बॉश नाम का ये एमिलूटर डाउनलोड कर लीजिए बिल्कुल फ्री है रेटिंग आप देख सकते हैं 4 की रेटिंग है यानि की 4.0 जो की काफी अच्छी रेटिंग है और ये बहुत अच्छा एमिलूटर है जिससे आपका जो .img तो ये करना ज़रूरी है तभी एमिलूटर इससे रीड कर पाएगा और अच्छे से एमिलेट कर पाएगा अगर नहीं है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं और डाउनलोड करने के लिए आप गूगल पर जाएए वहां लिखिए Windows 8 या जो भी आप डाउनलोड करना चाहते हैं और आप यहां से ISO format में यानि की IMG जो image file है वो डाउनलोड कर लीजिए तो यहां आप सेलेक्ट कर सकते हैं आपको 64 bit के लिए डाउनलोड करने है या 32 bit के लिए सेम प्रोसीजर है Windows 10, 8, 7 या Windows XP डाउनलोड करने के लिए जो भी डाउनलोड करनी है गूगल में उसका नाम लिख लीजिए और डाउनलोड कर लीजिए जब आएक बार उसे डाउनलोड कर ले तो अपना emulator open कीजिए जो Windows की file है उसे अपने device में डाल लीजिए कहीं पर भी करिए अगर आप Windows XP यूज कर रहे हैं अगर आप 7 या फिर Windows 10 की ISO file यूज करते हैं तो आप यहाँ पर अपने हिसाब से settings चेक कर सकते हैं यहाँ मैंने RAM 1GB दे रखी है आप देख सकते हैं कि जो मेरी Windows XP होगी वो 1GB RAM के साथ होगी तो आप देख सकते हैं मैंने memory यहाँ पर 1GB दे रखी है यहाँ पर मैंने sound driver, sound cart सब कुछ select कर रखा है और आपको भी यही select करना है जो मैंने करा है उसके बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो भी कुछ है उसे default रैनिज दीजिए उसे आपको कुछ भी नहीं छेड़ना है ना उसमें बिल्कुल की changes करने है तो जैसा आपको यहाँ पर मिलता है emulator के साथ बिल्कुल आपको वैसी ही रखना है अगर आप चाहें तो खुद यहाँ पर emulator के थुरू download कर सकते हैं ROMS जैसे कि यहाँ पर लिनुक्स की ROM download कर सकते हैं Tiny code Linux download कर सकते हैं तो आप यहाँ से भी download कर सकते हैं मतलब आप Linux भी Windows के बाद आपकी जो Windows है वो normal start हो जाएगी और boot हो जाएगी मैं आपको एक tip देना चाहूँगा यहाँ पर अगर आप Windows 10 या Windows 8 emulate करना चाहते हैं तो make sure आपका जो Android डिवाइस वो बहुत powerful होना चाहिए मतलब एक high-end Android device होना चाहिए otherwise वो उतने अच्छे से क्या चले गई नही Windows 10 वगेरा तो Windows XP और 7 तो चल जाएगा बट 10 और 8 चलाने के लिए आपको एक काफी अच्छे और high-end device की जरुरत पड़ेगी बट Windows XP काफी अच्छे से चल लिए और मैं काफी हद तक सारे features access कर पा रहा हूँ Windows XP के अब देख सकते हैं यहाँ पर all programs में मैं गया हूँ यहाँ अगर आप जाके पेंट वगरा टूल भी यूज कर सकते हैं और काफी अच्छे से यूज करता है सर्वे स्टॉप करने के लिए आपको नोडिफिकेशन चीट पर जागना है और यहाँ पर बॉश इस रणिंग के आगे स्टॉप लिखा है उस पे क्लिक करना है और आपके ज